नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कन्या राशि एक दिसंबर से लेकर सात दिसंबर 2021 तूफानी खबर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए दिसंबर महीने दिसंबर महीने का पहला सप्ताह, यानी कि दिसंबर का पहला सप्ताह एक दिसंबर से लेकर सात दिसंबर 2021 तक का समय कैसा रहेगा। साथ ही हम इस सप्ताह में कुछ तूफानी खबर लेकर आए हैं, वो भी बताएंगे। साथ ही वह कौन से बड़े गुड न्यूज़ है, कौन सी बड़ी खुशखबरी है, वो भी हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही कुछ विशेष सावधानियां भी बरतने की ज़रूरत है, वो भी बताएंगे। तो यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि कन्या राशि के जातकों के लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही खास रहने वाला है। यह सप्ताह ही आपके लिए बहुत खास रहेगा कन्या राशि के जातकों। तो कन्या राशि के जातकों, सबसे पहले दिन की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, दिन की शुरुआत होगी मार्गशीर्ष के कृष्ण पक्षी द्वादशी तिथि और अंत शुक्ल पक्षी चतुर्थी तिथि से होगी। और यहाँ पर देखा जाए तो सूर्यदेव वृश्चिक राशि में रहेंगे, बुधदेव भी वृश्चिक राशि में रहेंगे इस सप्ताह, और मंगल देव का चार दिसंबर को राशि परिवर्तन होकर वृश्चिक वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। तो केतु भी रहेंगे, चार ग्रहों की युति भी बनेगी। साथ ही शनिदेव मकर में कन्या राशि के जातकों और कुंभ में रहेंगे बृहस्पति देव और राहु वृषभ में। और साथ ही यहाँ पर देखा जाए तो आपकी राशि के स्वामी बुद्धदेव का भी यानी कि सूर्य के साथ युति बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेंगे इस सप्ताह। इसलिए यह सप्ताह बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियाँ। आप इन्हीं के आधार पर जानेंगे कन्या राशि के जातकों की आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस, व्यापार, कारोबार, नौकरी, दुकान, वैवाहिक जीवन, लव लाइफ और स्वास्थ्य, एजुकेशन, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, सभी क्षेत्रों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में हम आपको तूफानी खबर बताएंगे और तूफानी खबर के साथ साथ आपको वीडियो के अंत में हम कुछ उपाय भी बताएंगे। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करियर और बिजनेस व्यापार इस सप्ताह कैसा रहेगा, यानी एक दिसंबर से लेकर सात दिसंबर तक के बीच में करियर, बिजनेस, व्यापार कैसा रहेगा। लेकिन उससे पहले आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर अवश्य कर दे कन्या राशि के जातकों, क्योंकि यह सप्ताह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। करियर में महत्वपूर्ण अवसर मिलेंगे, महत्वपूर्ण लाभ मिलेंगे। करियर में जो उतार चढ़ाव बना था वो कन्या राशि के को खत्म होगा। बिजनेस व्यापार में एक नए ऊंचाइयों को छूते नजर आएंगे। बिजनेस व्यापार में नई उपलब्धियों को प्राप्त करते नजर आएंगे, जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करेंगे, नए बिजनेस व्यापार में इजाफा होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, इंपॉर्टेंट कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी। साथ ही ये सप्ताह में एक दिसंबर से लेकर सात दिसंबर तक आप ऋण कर्जों से मुक्ति पाएंगे और लॉटरी सट्टा में ज़बरदस्त भाग्य में इजाफा होगा। बैंकिंग के क्षेत्र में लोन वगैरह मंजूर होगा। नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग, बड़े अधिकारियों से संबंध बेहतर होंगे, प्रोफेशनल लोगों से संबंध बेहतर होंगे। किसी कंपनी से आपको ऑफर आएगा जॉब के लिए, नई नौकरी लगने की उम्मीद बनी हुई है। दोस्तों के बीच स्टाफ के साथ काफ़ी अच्छा तालमेल बेहतर बना के चलेंगे तो कन्या राशि के को इसका बेनिफिट आपको ज़बरदस्त देखने को मिलेगा।
कन्या राशि को ये जो सप्ताह रहेगा दिसंबर का पहला सप्ताह बहुत ही शानदार रहेगा, हर तरह से खुशखबरियाँ लाने वाला साबित होगा। कई प्रकार के गुड न्यूज आपको प्राप्त होगी, नई गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, पुराने निवेश प्रॉपर्टी जमीन में किए हैं, शेयर मार्केटिंग में किए हैं तो ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। यानी आपके द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय, कोई भी डिसीजन आपके लिए यह सप्ताह को और भी खूबसूरत बना देगा, महत्वपूर्ण बना देगा। घर में अगर किसी के साथ पार्टनर्स में करते हैं या रिश्तेदारों में तो वहाँ पर भी अच्छा तालमेल बना के अच्छा खासा धन लाभ कमा सकते हैं। तो कुल मिला के कहा जाए तो कन्या राशि को करियर और बिजनेस व्यापार में जबरदस्त उपलब्धियां है आपके लिए, जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, अगर हम पारिवारिक जीवन की बात करें तो इस सप्ताह पारिवारिक जीवन आपका बहुत शानदार रहेगा। परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। घर में कुछ शुभ मंगल कार्य हो सकते हैं, शादी विवाह का आयोजन हो सकता है, धार्मिक कार्यक्रम भी हो सकते हैं। बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता का आशीर्वाद प्राप्त होता नजर आएगा। कन्या राशि के को जिससे इससे जो सप्ताह में यानी कि 1 दिसंबर से लेकर 7 दिसंबर 2021 तक जो समय रहेगा बहुत ही लाजवाब रहेगा। हर प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करने वाला ये सप्ताह रहेगा। साथ ही विशेष उपलब्धियों से रह, भरा रहने वाला है, कई प्रकार के लाभ मिलेंगे। वैसे भी इस सप्ताह मंगल का गोचर भी होगा 4 दिसंबर के दिन, जो कि विशेष उपलब्धियों से भरा रहने वाला है और मंगल के इस गोचर का भी विशेष रूप से आपको लाभ होगा। और कन्या राशि के जातकों, 1 दिसंबर से लेकर 7 दिसंबर 2021 तक आपके वैवाहिक जीवन में भी खुशियों से भरा रहने वाला है, खुशियों का इजाफा होगा। संतान प्राप्ति के रूप में आपको तूफानी खबर मिलेंगे, संतान प्राप्ति के रूप में बड़ी खुशियां प्राप्त होंगी, गुड न्यूज मिलेंगे। वहीं आपके जीवन साथी का साथ मिलेगा, जीवन साथी के साथ अच्छा माहौल बनेगा, जीवन साथी के साथ काफ़ी खुशनुमा माहौल देखने को मिलेगा। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर कन्या राशि के जातकों इस सप्ताह चलने वाले हैं और उनके साथ मतभेद खत्म होगा, विवाद खत्म होगा, आपस की दूरियां मिटेंगी और एक दूसरे के करीब रहेंगे। अपने रिश्तों की डोर को और भी ज़्यादा मजबूत बनाने में प्रयास करेंगे, एक दूसरे के साथ काफ़ी समझदारी दिखाने की कोशिश करेंगे। तो ये स, ये सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। वहीं अगर लव लाइफ की बात करें तो कन्या राशि के जातकों 1 दिसंबर से लेकर 7 दिसंबर 2021 तक आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर को खूबसूरत अच्छा वक्त बिताएंगे, उनके साथ बहुत ढेर सारी मीठी मीठी बातें होंगी, कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ ज़्यादा अच्छा समय गुजारते नजर आएंगे। आपस में जो शिकवे गिले थे वो दूर होंगे। साथ ही पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में कन्या राशि के जातकों को इस सप्ताह बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। पढ़ाई लिखाई पे आपका मन लगेगा, पढ़ा हुआ लिखा याद रहेगा और पढ़ाई लिखाई पर खूबसूरत समय बिताएंगे और आप इसमें जो आपके साथ स्टाफ के लोग हैं उनका भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। किसी कंपटीशन, किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जुटे हुए हैं तो कन्या राशि के जातकों इस सप्ताह यानी दिसंबर का ये पहला सप्ताह आपके लिए कामयाबी से भरा रहने वाला है। और खासकर स्वास्थ्य की बात की जाए तो कन्या राशि के जातकों स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां दूर होंगी। चूँकि यहाँ पर देखा जाए तो विशेष उपलब्धियों से भरा रहने वाला है। आपके दूसरे भाव से चंद्रमा गोचर करेंगे, धन भाव से तीसरे भाव, चौथे भाव, पंचम भाव पे यहाँ गोचर करेंगे तो विशेष उपलब्धियों से भरा रहेगा। गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे, नए गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे, जमीन प्रॉपर्टी का सुख प्राप्त करेंगे, नई प्लॉट वगैरह या फिर जमीन प्रॉपर्टी वगैरह खरीद सकते हैं, नए बिजनेस व्यापार का विस्तार कर सकते हैं।
माता पिता पिता खासकर माता से आशीर्वाद प्राप्त होगा, माता से धन लाभ की प्राप्ति होगी और नए वाहन की खरीदारी कर सकते हैं, संतान प्राप्ति के योग बनेंगे और शिक्षा के मामले में, प्रेम जीवन के मामले में बहुत अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो यह सप्ताह आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। अगर हम तूफानी खबर की बात करें तो कन्या राशि के जातकों इस सप्ताह तूफानी खबर जो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो ये है कि 4 दिसंबर को साल 2021 का अंतिम और दूसरा सूर्यग्रहण लगने जा रहा है और ये आपके लिए तूफानी खबर है। और ये सूर्यग्रहण 4 दिसंबर को सुबह भारतीय समय अनुसार दस बजकर सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से प्रारंभ होगा और दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त हो जाएगा। लगभग चार घंटे की अवधि रहेगी और ये हालांकि भारत में इसका असर नहीं होगा, लेकिन फिर भी ये अमेरिका, दक्षिणी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, हिंद महासागर और प्रशांत महासागर और अंटार्कटिका कई ऐसे द्वीपों में दिखाई देगा, कई ऐसे देशों में दिखाई देगा। अब चूंकि भारत में इसका इसलिए भी नहीं दिखाई देगा क्योंकि ये एक आंशिक रहेगा और हालांकि पूर्ण रूपेण ये ग्रहण रहेगा, लेकिन भारत में दिखाई नहीं देगा। और खासकर गर्भवती महिलाएं जरूर सावधानी बरतें। गर्भवती महिलाओं को विशेषकर इस समय खाना पीना, चाकू, कैंची, सुई, धारदार वाली वस्तुएं बिल्कुल ना छुएं। कहीं पर भी पड़े दोस्तों ग्रहण, उसके नियम कायदे जरूर मानना चाहिए, खासकर गर्भवती महिलाओं को। तो दूसरा जो तूफानी खबर है कि मंगल का भी राशि परिवर्तन होगा, तो विशेष उपलब्धियों से भरा रहने वाला है। अब चूंकि ये जो सप्ताह रहेगा कन्या राशि को करियर में, बिजनेस व्यापार में उपलब्धियों से भरा रहने वाला है। उपाय की बात करें तो महत्वपूर्ण आपको उपाय ये करने हैं कि आपको निश्चित तौर पर इस सप्ताह में विशेष उपलब्धियों से अगर चाहते हैं कि भरा रहे तो आपको विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करें, तिल का दान करें और खासकर वस्त्र का दान करें, कंबल का दान करें, यानी कि गर्म ऊनी कपड़े का दान करें तो विशेष लाभ होगा। गरीब निर्धन को दान करें, अन्न का दान करें और हरी मूंग की दान का दान करें, गणेश जी को दुर्वा माला पहनाएं और ग्रहण काल के दरमियान आपको विशेष मंत्रों का जाप करें तो विशेष लाभ होगा। तो ये था कन्या राशि के जातकों के लिए एक दिसंबर से लेकर सात दिसंबर 2021 तक का साप्ताहिक राशिफल। दोस्तों जाते थे वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।